gskipathshala में। दोस्तों ये UPPSC Mains की सीरीज चल रही है, ठीक है, उसका ये पांचवा वीडियो है, ठीक है। और ये जीएस और 5 इनसे रिलेटेड जो भी प्रश्न हैं, प्रश्नों के माध्यम से सिलेबस को कवर करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। सीखेंगे हम इसमें कि शानदार उत्तर कैसे लिखा जाए, बारीकों बारीकियों को समझिए, पकड़िए, उसके नोट्स बनाइए, ठीक है, और अभ्यास कीजिए। लगातार अभ्यास से ही आपका कल्याण होगा, चाहे वो यूपीपीसीएस दे रहे हों, किसी भी स्टेट की पीएससी दे रहे हों, यूपीएससी दे रहे हों। एक बात गांठ बांध लीजिएगा, एकदम दिमाग में बिठा लीजिएगा कि आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे mains की, लिखने की, answriting लिखने की, तब तक आपका कल्याण नहीं हो सकता है। अगर आपको यूपीपीसीएस देना है, यूपीएससी देना है या किसी स्टेट की का एग्ज़ाम देना है, ठीक है, इसको लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा यार दोस्तों में, ठीक है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन वगैरह मिलता रहे, ठीक। तो जैसा कि आप देख रहे हैं ये आज पाँचवा दिन है और ये पाँचवा प्रश्न है, ठीक है। आज से एक काम करेंगे कि एक प्रश्न मैं यहाँ पे डिस्कस करूँगा और एक प्रश्न आपको दे दूँगा, ठीक है, लिखने के लिए। आप उसको लिखिएगा अपने आप से, जो समझ में आए आप लिखिएगा, ठीक है, कुछ भी लिखिएगा उसके बारे में, जो मन में आए, मतलब कुछ भी लिख डालिएगा, लेकिन उसी के इर्द गिर्द ही लिखिएगा, ठीक। और उसके बाद मैं उसको, उसी को नेक्स्ट डे डिस्कस करूँगा, ठीक है। तो आप इसको कीजिएगा, प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक। चलिए, अगर अभी आप नहीं शुरू कर रहे हैं तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं। चलिए लाइक कीजिएगा इसको, ठीक है। देखिए वीडियोस में व्यूज़ बहुत होते हैं लेकिन लाइक नहीं होते हैं, तो प्लीज़ इसको लाइक करना यार, ठीक। चलिए ठीक, तो ये प्रश्न आपके सामने है। प्राचीन भारत में प्रयागराज के सांस्कृतिक महत्व का वर्णन कीजिए। ये यूपीपीसीएस 2019 में ये पेपर में, मतलब फर्स्ट पेपर में जीएस वन में आया हुआ है, लेकिन अब चूंकि ये जीएस फाइव का पार्ट हो गया है तो आपको जीएस फाइव में ये इस तरीके के प्रश्न देखने को मिलेंगे। पीवाईक्यूज़ का बहुत बड़ा रोल होता है, मैं बहुत बार बता चुका हूँ, मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं चैनल पर पड़े हुए हैं, ठीक है, उन सब में देखिए मैं पीवाईक्यूज़ की ही बात करता हूँ, चाहे वो mains हो चाहे आपका प्री हो, दोनों से। और यूपीपीसीएस में खास करके इन दोनों का महत्व बहुत अधिक है। आप उठा के देख लीजिए, थोड़ा थोड़ा चेंज करके वही प्रश्न बार बार दिए जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ है, इसलिए पीवाईक्यू आप खरीद के रख लीजिए। शिल्पी की आती है एक, देखिएगा तीस पैंतीस रुपये की एक पतली सी बुक आती है अनसॉल्व वाली, वो ले लीजिएगा, उससे आपको बहुत मदद मिलेगी, ठीक है। mains के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। शिल्पी का उसमें भी आता है, शायद प्री वाला भी आता है, उसको भी देख लीजिएगा आप, किसी का एक ले लीजिएगा, ठीक। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए इस तरीके के प्रश्नों में क्या है, इसके पहले वाले अगर वीडियोस नहीं देखे हैं भाई तो उसको देख लीजिएगा, ठीक है। चार वीडियोस हैं, उसकी भी लिंक दी हुई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, देख लीजिएगा आप, ठीक। और ये पीडीएफ वगैरह मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ, वहाँ से ले लेना आप। देखिए कोई भी जो मॉडल आंसर होता है वो अपने आप में पूर्ण नहीं होता है, ठीक है, अपने आप में पूर्ण नहीं होता है, ये ध्यान रखिएगा। कोई अगर ये बोले कि ये मॉडल आंसर है और यही आप छाप दीजिए, तो मतलब यकीन मानिए कि उस पर हो सकता है कि आपको एग्जामिनर नंबर ना दे, इसलिए मॉडल आंसर को बस एक मतलब एक लाइन समझिए आप, ये ड्रॉ लाइन है कि मान लीजिए ये ये बता दिया कि ये ये चीज़ ऐसे है, इसी के अंदर आपको ये सारी चीज़ें लिखनी है। उसमें आपको कुछ वैल्यू एडिशन करना पड़ेगा जो कि मैं आपको अभी बताऊंगा, तो इसको पूरा देखिएगा लास्ट तक, ठीक है। चलिए देखिए, जैसे इसमें बोला है कि प्राचीन भारत में प्रयागराज का सांस्कृतिक महत्व बताइए। तो आप सबसे पहले मैंने बताया है कि कोई भी प्रश्न लिखते हैं तो उसमें इंट्रो होना चाहिए, ठीक है, मेन बॉडी होगा, और मेन बॉडी में कितने पार्ट में प्रश्न पूछा गया है वो आपके मेन बॉडी में आएगा। इसमें सिर्फ एक ही पार्ट है, यानी सांस्कृतिक महत्व के बारे में ही बताना है, तो एक ही पार्ट रहेगा। अदरवाइज़ मान लो अगर इसी में कुछ और चीज़ पूछा रहता तो एक पार्ट में वो, फिर दूसरे पार्ट में वो, और तीसरा अगर पार्ट होता तो तीसरे पार्ट में, तो यानी कि अलग अलग पार्ट को आपको दिखाना पड़ेगा। वो हेडिंग, बाकायदा हेडिंग डालिए, हेडिंग और सब हेडिंग में लिखिए, ठीक है, तभी होगा। और मैप बनाइए, डायग्राम बनाइए, फ्लो चार्ट बनाइए। कहीं भी अगर आप कोई चीज़ लिख रहे हैं तो उसका एग्जाम्पल ज़रूर दीजिए, क्योंकि एग्जाम्पल देने से एग्जामिनर को लगता है कि हाँ ये ब्लफ नहीं कर रहा है, ठीक है। सीधे सीधे अगर आप ऐसे लिख देंगे कोई चीज़ और उसके लिए कोई एग्जाम्पल नहीं देंगे, कोई उदाहरण नहीं देंगे, तो उसको लगेगा कि ये सिर्फ ब्लफ कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए वो ज़रूरी है, ठीक। तो देखिए, जैसे इंट्रो आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। आप ये जो लिखा हुआ है कि गंगा यमुना और अदृश्य सरस्वती के संगम पर स्थित वर्तमान समय में उत्तर प्रदेश का महत्वपूर्ण जिला है, तो ज़रूरी नहीं है कि ऐसे ही लिखिए। मैं आपको मोटा मोटा चीज़ बता रहा हूँ, आउटलाइन बता रहा हूँ, मटेरियल आप अपने हिसाब से लिखिए जो सही लगे आपको, ठीक है। तो ये ज़रूरी नहीं कि ऐसे ही लिखिए, अगर ऐसा भी लिखते हैं तो भी ठीक है, लेकिन उसमें कुछ कुछ चीज़ें आपको दिखानी पड़ेंगी, ठीक। तो ये इंट्रो में आप लिख दीजिए। ये ज़रूर लिखिए कि इसका जो है राजनीतिक और मतलब ऐतिहासिक दृष्टि से तो महत्वपूर्ण है ही है, साथ ही जो है ये सांस्कृतिक रूप से मतलब इसका बहुत महत्व है। तो ये चीज़ आपको बताना पड़ेगा। और कैसे बताएंगे आप, तो शुरू से लेकर के अभी तक का, मतलब आप प्राचीन भारत से शुरू कीजिए, ठीक है। इस तरीके के प्रश्नों में प्राचीन भारत में क्या रहा, उसका महत्व क्या रहा, क्या विशेषताएं रही, क्या सांस्कृतिक मतलब आर्ट एंड कल्चर क्या रहा वहाँ पे। फिर मध्ययुगीन आ जाइए, मध्ययुगीन आ जाइए, फिर जो अभी आधुनिक युग में, ठीक है, आधुनिक युग में क्या रहा वहाँ पे, कैसा रहा, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको उसमें बतानी पड़ेंगी। तो चाहे तो हेडिंग डाल के बता सकते हैं आप कि जैसे इसमें तो सीधे लिखा हुआ है कि प्रयागराज की ऐतिहासिकता उतनी पुरानी है जितनी भारत के इतिहास की, तो यानी कि ये प्राचीन समय से शुरू कर दिया, तो आप इसका वैसे भी हेडिंग डाल सकते हैं प्राचीन प्राचीन भारत में, ठीक है, ऐसे करके डाल दीजिए। उसके बाद आप लिखना शुरू कर दीजिए उसमें। तो आपको बताना पड़ेगा इसमें कि प्राचीन भारत में जैसे मध्य पाषाणकालीन जो कुछ पूरा स्थल मिले हुए हैं, जैसे अब आप बताइए यहाँ पे लिखैया हो गया, ये हो गया, ठीक है, नरकंकाल वगैरह यहाँ से मिले हैं, चौपानी मांडो हो गया, ठीक, ये सब आपको बताना पड़ेगा कि ये सब जो है आपके इस समय पे मिले हैं यहाँ पे, ठीक है। और दूसरा फिर आगे उसी में जब आपका आ गया प्रागैतिहासिक काल से आगे बढ़ेंगे तो वैदिक युग आता है, ठीक है। वैदिक युग में बताइए कि क्या चीज़ है, तो वैदिक युग में जैसे प्रयागराज की चर्चा हुई है, ठीक है, वेदों वेदों में भी बताया गया है इसकी महत्ता के बारे में, तीर्थराज कहा गया है इसको, ठीक है। महाजनपद, उसके बाद महाजनपद काल आता है। महाजनपद काल में आप ये कौशाम्बी महाजनपद का एक भाग रहा है, ठीक है। प्रयागराज कौशाम्बी महाजनपद होता था, उसका ही ये भाग रहा है। कौशाम्बी देखिए अभी एक अलग जिला बना है प्रयागराज से कट के, ठीक है, याद रखिएगा। वो शायद 1993 में बना था या 95 में, डेट में मतलब ईयर कंफ्यूज हो रहा हूँ, लेकिन यही मतलब बना था ये, ठीक है। कौशाम्बी अलग होकर बना था, तो पहले तो इसी के साथ ही था, दोनों कंबाइंड थे, तो हम उसी हिसाब से बताएंगे इसको, ठीक है। तो इसमें लिखा हुआ है कि महाजनपद काल में ये कौशाम्बी महाजनपद का ये एक भाग था, ठीक है। बताइएगा कौशाम्बी, ये बताइएगा कि कौशाम्बी जो महाजनपद था उसकी राजधानी बताइएगा आप कमेंट करके, ठीक। तो उसके बाद फिर अब चूँकि महाजनपद काल के बाद मौर्य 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 युग शुरू होता है, तो उसमें क्या चीज़ें खास हैं, वहाँ पे क्या चीज़ मिली, तो आप देखिए वहाँ पे आपको स्तंभ लेख कौशाम्बी में मिला था, ठीक है। फिर उसके बाद आगे बढ़िए, समुद्रगुप्त का प्रयाग प्रशस्त वहीं पे है, हर्षियण द्वारा जो लिखा गया है समुद्रगुप्त के जीवन से संबंधित, उससे जो युद्ध लड़े और ये सारी चीज़ें बताया गया है उसमें, ठीक है। उसके बाद फिर आगे जब बढ़ते हैं तो हर्ष, हर्ष का जुड़ाव आपका प्रयागराज से दिखता है, ठीक है। महामोक्ष परिषद वगैरह ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं, ठीक, ये भी हो गया। प्राचीन काल सांस्कृतिक रूप से प्रयागराज महत्वपूर्ण रहा है। और, और एक चीज़ रही है, क्या चीज़, जैन और बौद्ध ये दोनों का संगम रहा है। संगम मतलब ये हुआ कि जैन और बौद्ध धर्म दोनों के लिए कौशाम्बी एक महत्वपूर्ण स्थान रहा है, ठीक है। जैसे कौशाम्बी में आप घोसिता राम विहार, ठीक है, घोसिता राम विहार वहीं पे है, तो ये बौद्ध धर्म के लिए है फेमस। ये सब चीज़ों के नाम लिखने पड़ेंगे आपको, कीवर्ड्स, अदरवाइज सीधे सीधे लिखेंगे तो नंबर नहीं मिलेगा। ये सब चीज़ें आपको बतानी पड़ेंगी, ठीक। फिर देखिए प्रयागराज में सोम, वरुण तथा प्रजापति की जन्मस्थली माना जाता है, ठीक है। इसका वर्णन कहाँ दिया गया है, तो ये वैदिक और बौद्ध शास्त्रों के पौराणिक पात्रों के संदर्भ में भी रहा है ये, ठीक है। यहाँ पे कौन-कौन से कुछ ऋषियों की आप देखिए तपोस्थली रही है, उनका जन्मस्थान रहा है। जैसे ये ऋषि, महान ऋषि भरद्वाज हो गए, दुर्वासा हो गए, ठीक है, ऋषि पन्ना की ज्ञान स्थली रही है। तो इनका सबका नाम लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो हेडिंग मतलब कैसे लिखेंगे, तो पहले प्राचीनतम, प्राचीन इतिहास करके डाल दीजिए, ठीक है, फिर मध्यकालीन डाल दीजिए, तो प्राचीन में सब आ जाएगा पूरा आपका जो भी है, मौर्य युग, उसके बाद गुप्त युग, गुप्तोत्तर युग, ये सारे आप ऐसे डालते हुए चले आइए लिखते हुए पॉइंट वाइज, ठीक है, पॉइंट में लिखिएगा।
प्रयागराज हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण स्थल रहा है। यहाँ प्रतिवर्ष महाकुंभ और छठवें वर्ष अर्धकुंभ का आयोजन होता है। अभी देखिए जो महाकुंभ लगेगा वो 2025 में लगेगा, उसके लिए तैयारियाँ अभी से शुरू हो गई हैं, ठीक है। जैसे बजट में भी, इस बार के बजट में भी लगभग 2500 करोड़ का इसका एलोकेशन हुआ है इसमें, ठीक। तो ये चीज़ें याद रखिएगा। जैसे हर प्रतिवर्ष पाँचवें वर्ष जो है यहाँ पे महामोक्ष परिषद के बारे में जानकारी मिलती है आपको, ठीक है। यहाँ पे महामोक्ष परिषद का आयोजन किया जाता था। जैसे ये हर्ष के समय पे कौन आया था, ह्वेनसांग आया था ना, तो ये क्या है, ये आपका उसमें भी उसने चर्चा की है प्रयागराज की, ठीक है, याद रखिएगा। जैसे कुछ जो ऐतिहासिक जो साहित्यिक स्रोत रहे हैं, जैसे देखिए स्वप्नवासवदत्ता, ये किसकी, भास्कृत, तो इसमें जो उसमें नायक है कौशाम्बी का ही राजा था वो, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। उदयन, उदयन जो था वो कहाँ का था, वो कौशाम्बी का ही तो था, और ये स्वप्नवासवदत्ता में, ठीक, तो ये भी याद रखिएगा। इस तरीके से आपको वहाँ पे लिखना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा। आधुनिक युग में वहाँ बता सकते हैं आप, आधुनिक युग में जैसे अब इसमें देखिए आधुनिक उसमें बात नहीं की गई है, लेकिन सांस्कृतिक आप थोड़ा बहुत अगर बताना है तो बता सकते हैं, क्योंकि पूछा इसमें प्राचीन भारत में है तो मैक्सिमम चीज़ें प्राचीन भारत की ही बतानी है। बस आप थोड़ा सा मतलब लिख सकते हैं यहाँ पे, आधुनिक भारत का भी जिक्र कर सकते हैं, कर देंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। लॉ जैसे ये अभी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी वगैरह और ये सब सारी चीज़ें हैं, ठीक है। और भी बता सकते हैं जो किला वगैरह बनवाया अकबर ने, तो ये थोड़ा सा जानकारी दे सकते हैं, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं, प्राचीन भारत के अलावा भी। वैसे पूछा है प्राचीन भारत तो प्राचीन भारत के हिसाब से ही देना है आपको, ठीक है। तो ये ये प्रश्न रहा, इसको हल कीजिएगा आप लोग। अभी मैंने जैसे बता दिया इसका, इसको आप मॉडल आंसर भी रख लीजिएगा अपने पास, मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा। अभी इसको क्या करिएगा कि आप एक बार, दो बार, तीन बार लिखिएगा, ठीक है, और देखिएगा कि कितना मैं उस चीज़ में सुधार कर पा रहा हूँ। जो जो चीज़ें मैंने बताई हैं, मैप जरूर बनाइएगा, सबसे बड़ी बात जो है मैप जरूर बनाइए। जैसे आपने यहाँ पे इंट्रो लिखा ना, इंट्रो लिखा, उसके सीधे नीचे आप मैप बना के सीधे सीधे, ठीक है, यहाँ पे दिखाइए प्रयागराज, ठीक है, प्राचीनतम ये प्रयागराज, यहीं पे बगल में कौशाम्बी भी दिखा दीजिए, ठीक है, क्योंकि हम कौशाम्बी के भी जिक्र कर रहे हैं यहाँ पे, तो उसको भी दिखा दीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ हुई, आप इसको अपने आप लिखिएगा, प्रयास कीजिएगा, उसके बाद नहीं आएगा तो इससे मैटर ले लीजिएगा आप, ठीक। तो ये I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा दोस्तों में, ठीक है। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। अच्छा, नेक्स्ट जो प्रश्न होगा उसका, उसको आप लिख लीजिए, मैं आपको बता दे रहा हूँ, और उस पर लिखिएगा, आप लिखने की कोशिश कीजिएगा, फिर मैं जब बताऊँगा तो उससे आप मैच कीजिएगा, ठीक है। तो प्रश्न लिखिए, आप लोग लिख लीजिए, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, एक मिनट, हाँ यहीं पे लिख देता हूँ, ठीक है, एक मिनट यहीं पे लिख देता हूँ, यहाँ पे, ठीक है। बुंदेलखंड का एक सांस्कृतिक क्षेत्र के रूप में भौगोलिक विवरण प्रस्तुत कीजिए। बुंदेलखंड का, ये नेक्स्ट जो छठवां रहेगा, ये छठवां प्रश्न, प्रश्न नंबर क्वेश्चन सिक्स, ठीक है। बुंदेलखंड का एक सांस्कृतिक क्षेत्र के रूप में के रूप में भौगोलिक विवरण प्रस्तुत कीजिए, ठीक है, भौगोलिक विवरण प्रस्तुत कीजिए, ठीक है, कीजिए। ये आप डेढ़ सौ शब्दों में या एक सौ पच्चीस शब्दों में, जितना आपका मर्जी करे लिखिएगा, जितने में, डेढ़ सौ, दो सौ में, ठीक है, दो सौ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए मैक्सिमम। तो बेसिकली अब देखिए, चूँकि सांस्कृतिक क्षेत्र पूछा है और भौगोलिक के रूप में, तो आपको वही जो बताया मैंने, जैसे जहाँ पे सांस्कृतिक क्षेत्र पूछे तो आपको शुरुआत कहाँ से करनी है, प्राचीन भारत से शुरुआत करनी है, ठीक है। प्राचीनतम इसका क्या रहा है, ठीक है, फिर मध्ययुगीन इसका क्या महत्व रहा है, ठीक है, आधुनिक युग में क्या महत्व रहा है, क्या कौन से क्या चीज़ें रही हैं, ठीक है। प्राचीन में आप सभी चीज़ें बताइए कि कैसा था, महाजनपद काल में क्या नाम था, कैसे था, फिर उसके बाद की चीज़ें बताइए, मौर्य युग में या गुप्तोत्तर गुप्त युग में मंदिर स्थापत्य कला क्या है, वहाँ पे जो जो चीज़ें हैं उन सब का विवरण दीजिए आप, ठीक है। बुंदेलखंड में देखिए यूपी और एमपी एमपी दोनों के मिक्स ज़िले आते हैं, तो उसके बारे में भी बताइए। थोड़ा बहुत मैंने आपको बता दिया है वहाँ क्या कौन से जो फॉक डांसेज हैं और ये सॉन्ग हैं, जो लोकगीत लोक नृत्य, इन सब के बारे में बताना है आपको, क्योंकि कल्चरल कल्चरल पूछ रहा है ना, सांस्कृतिक, तो उन सब के बारे में चर्चा करनी है, तो चर्चा कीजिएगा। नेक्स्ट जो मैं करवाऊँगा इसी को करवाऊँगा, ठीक। चलिए लाइक कीजिएगा इसको, ठीक है।